हेलो फ्रेंट्स, वेलकम टू ओल उफ यू न बिंदा जीस फोरम, स्वागया था आप लोगा अपने सेटीव चनल बिंदा जीस फोरम, पेतो फ्रेंट्स, श्क्षा विभाग के दोरा जो अनुसुचि जाती हो जन जाती कलान विभाग के दोरा ख्लास 2-1-5 पराथमी के पूरे जानकारी देंगे कि क्यों आज का पेपर इस तरीके का लिया गया और क्यों कटफ आपका इस रेंज में है तो आप का सेलेक्षन लगभा लगभा तय माना जाएगा ठीक है पूरे टॉपिक पे बात करेंगे तो टी आरी 2.0 पीपेसी के दोर जोरा आज 14 बारत 2023 को फाइनल एक्जाम हो गया है और जितने भी जो 6 तू 8 में जो लोग दिये 9 तू 8 तेंट और जो लोग ओलेडी सेलेक्टेट है उनकी आधार पे मैं लगभग अभी तक 15-20 लोगों से बात करने के बाद जो कटफ निकल के सामने हरा है ठीक है और जो पेपर का लेबल पहले उससे बता दे कि मोडे टू टू टफ के स्रेणी में है और 120 नंबर पे ही आपका सेलेक्षन माना जाएगा 30 क्वालिफाइंग है अगर उस चक्कर बिना पड़े होंगे 30 क्वेश्चन इफेक्ट तो आपका सेलेक्षन सी ओर है 90% एटेंडेंस उससे ज्यादा ही था तो मेल और फिमेल का कटफ अगर इस रेंज में है तो आपका सेलेक्षन सी ओर है जनरल मेल 75-78 है तो आपका लगबल लगबता है और फिम 74-77 फिमेल 65-68 इव्लिवस की बात करे ले तो 74-78 फिमेल 65-68 फ्रेंट्स यह जो रेंज है जो कटफ बन रहा है यह जो नेवरिंग स्टेट्स हैं पड़ोसी राजी है वहां की कैनिडिट जो आ रहे हैं उनके मतलब वो लोग एक बहुत बड़े कमपेटिटर है और वो लोग अच्छा एक टफ कमपेटिशन को बना रहे हैं और जो की एक कटफ पढ़ाने में बहुत ज़्यादा कारगर सावित हो रहा है और जिसके कारण जो यहां के जो डो मिसाल केंडिट उनको यह चीज का सामना करना पड़ रहा है तो खैन कमपेटिशन ऐसे ही होता है अगर इस सिए अगर इस रेंज में है तो आपका सेलेक्शन फिरेंज में है तो आपका सेलेक्शन सी हो रहा है आशा करते आप वीडियो पसंद देख सब्सक्राइब करना बेल आगर प्रेस कीजिए ताकि आपको सारा ऑफीसर अप्रिट मिनता है थैंक्स वर वांचिंग लिस्निंग और कट अफ जैसे यह आंसर किया जाएगा उसके बाद आपको एक सर्वे के अधार पर कट अफ दिया जाएगा अगर उस रेंज में अगर आप आ रहे हैं तब भी आप सियोर माने जाएंगे अगर इस रेंज में है तो आप क्लियर है